Hello students and welcome to PendulumEdu. PendulumEdu पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं daily current affairs of 17 December 2020। तो भाई जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करिए। ये current affairs आप जाकर वेबसाइट PendulumEdu dot com पर भी पढ़ सकते हैं, साथ ही आप PDF Download कर सकते हैं, क्विजेज एंड मॉक टेस्ट भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। ये बाइलिंगुअल सेशन है, इसमें हम current affairs hindi English दोनों में पढ़ते हैं। पहले हम प्रीवियस डे के जो न्यूज़ है और जो क्वेश्चन है उसको रिवाइज करेंगे, फिर हम करंट डेट का देखेंगे। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। Which of the following statement is correct about fifth edition of National Family Health Survey? राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के पांचवें संस्करण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो फर्टिलिटी रेट जो है वो बढ़ गया है और जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल है वो भी अक्रॉस द स्टेट्स बढ़ गया है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि नंबर ऑफ स्टंटेड चिल्ड्रन जो है ये बढ़ गए हैं तेरह स्टेट में। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? One only, two only, both one and two and none of the above. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी है, क्योंकि सिर्फ सेकंड स्टेटमेंट सही है। हाल ही में फिफ्थ एडिशन जो है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का, इसका पहला सेट जारी किया गया है और ये 17 स्टेट्स और 5 यूनियन टेरिटरीज के लिए जारी किया गया है। इस सर्वे में पता चला है कि तेरह स्टेट्स में जो स्टंटेड चिल्ड्रन हैं उनकी संख्या बढ़ी है, अविकसित बच्चों की संख्या बढ़ी है। वही अंडरवेट और ओवरवेट की संख्या भी बढ़ी है अलग-अलग स्टेट्स में। इसके अलावा इस सर्वे से ये भी पता चलता है कि जो वैक्सीनेशन है, वैक्सीनेशन की जो परसेंटेज है चिल्ड्रन में फुल वैक्सीनेशन की, वो बढ़ गई है। पहले वो पैंसठ प्रतिशत थी, अभी वो तिहत्तर प्रतिशत हो गई है और इसमें हिमाचल प्रदेश ने टॉप किया है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किस स्टेट ने चिल्ड्रन को वैक्सीनेशन प्रोवाइड करने में टॉप किया है, तो इसका आंसर क्या होगा? हिमाचल प्रदेश होगा। इसके अलावा जो और ट्रेंड देखा गया है वो ये है कि जो फर्टिलिटी रेट है ये बढ़ा नहीं है, ये इनफैक्ट डिक्रीज हुआ है, इट हैज़ डिक्रीज्ड। और इसके अलावा जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल है वो बढ़ा है और जो मोर्टेलिटी रेट है बच्चों में, जो मृत्यु दर है, शिशु मृत्यु दर और अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट, ये भी घटा है। इसके अलावा देखा गया कि वेस्ट बंगाल में इंस्टीट्यूशनल चाइल्ड बर्थ जो है वो बढ़ा है, यानी कि लोगों ने हॉस्पिटल्स में जाके चाइल्ड बर्थ को मतलब चाइल्ड बर्थ की प्रक्रिया की है और ये वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा बढ़ा है। और इसके अलावा गुजरात में एनीमिक चिल्ड्रन की संख्या बढ़ी है। एनीमिक चिल्ड्रन का मतलब यानी कि उनमें आयरन की कमी थी, ऐसे बच्चों की जो संख्या है वो बढ़ गई है। इसके अलावा जो मोटापा है वो महिलाओं और पुरुषों दोनों में ही देखा जा रहा है, उसका नंबर बहुत ही बढ़ गया है। इसके अलावा सैनिटेशन फैसिलिटी के साथ रहने वाले लोगों की संख्या भी बढ़ी है।
एक और इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट था इस न्यूज़ में कि नीति आयोग ने नीति आयोग ने एक वाइट पेपर जारी किया है विजन 2035 और ये जो विजन 2035 है ये पब्लिक हेल्थ सर्वेलांस भारत में इसके लिए रिलीज किया गया है और इसका एम है कि जो भारत में हेल्थ सर्वेलांस है इसको मजबूत किया जाए और जो तीन स्तरीय पब्लिक हेल्थ सिस्टम है हमारा, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर जो सिस्टम है उसको आयुष्मान भारत में इंटीग्रेट करना है, उसके साथ उनको जोड़ना है, ये इसका लक्ष्य है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है energy conservation day is observed every year on dash. ऊर्जा संरक्षण दिवस प्रत्येक वर्ष डैश को मनाया जाता है। 15 December, 10 December, 18 December and 14 December. तो क्या होगा इसका correct answer? So national energy conservation day जो है ये 14 दिसंबर को भारत में मनाया जाता है। 2001 से ही मनाया जा रहा है। 2001 में एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट जो है ये पारित किया गया था और इस एक्ट के इम्प्लीमेंटेशन के लिए बीईई यानी कि ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो कि एक वैधानिक निकाय है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, इसको 2002 में स्टैब्लिश किया गया ताकि इसके प्रावधानों को लागू किया जा सके। और ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है हर वर्ष एनर्जी कंजर्वेशन डे जो है ये सेलिब्रेट करता है, इसको ऑर्गेनाइज करता है। अच्छा, बी जो है कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत ये कार्य करता है। आगे बढ़ते हैं, next is which of the following has recently launched Himgiri, a warship of project 17A for the Indian Navy. हाल ही में भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट सेवेंटी, अ, सेवनटीन ए का एक युद्धपोत हिमगिरी किसने लॉन्च किया है? Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited, Reliance Naval and Engineers Limited, Mazagon Dock Ship Builders Limited and Goa Shipyard and Ship Builders Limited. तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि जी आर एस ई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। देखिए प्रोजेक्ट 17A के अंतर्गत टोटल जो है यहाँ पर शिप्स बिल्ड करे जाने थे और जिसमें से चार जो हैं, फोर शिप्स जो हैं इनको बिल्ड किया जाना था, सेवन शिप्स बिल्ड होने थे एंड इसमें से चार जो हैं ये Mazagon Dock Limited Shipyards Limited के द्वारा बनाने थे एंड तीन जो है ये कहाँ है मजगांव वाला, ये मुंबई में है और तीन जी आर एस सी कोलकाता में बिल्ड होने थे। ठीक है, अच्छा इसमें से जो शिप है, जो ये तीन शिप हैं जो जी आर एस सी के द्वारा बिल्ड किए जाने थे, उसमें से पहला जो है ये हिमगिरी है और इसको launch chief of defence staff की जो वाइफ है मधुलिका रावत, उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। हिमगिरी जो है हिमगिरी वॉरशिप जो है ये नीलगिरी क्लास को बिलोंग करता है, ठीक है। तो एक अगर स्टेटमेंट आती है कि हिमगिरी शिप जो है it belongs to Nilgiri class, तो ये करेक्ट हो जाएगा। सो, ये जो नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स जो हैं ये फर्स्ट वॉरशिप हैं जो भारत में डेवलप हो रहे हैं। अच्छा, इसमें जो टेक्नोलॉजी है, टेक्नोलॉजी कौन इम्पार्ट कर रहा है, तो एक बहुत ही बड़ी शिप बिल्डिंग का ग्रुप है फिनकेंटेरी जो इटली का है, वो इसमें टेक्नोलॉजी अपग्रेड कर रहा है। वो टेक्नोलॉजी और कैपेसिटी एनहांसमेंट जो है इसमें कर रहा है इस प्रोजेक्ट में। अच्छा, इसके अलावा गोवा में एक सक्षम, सक्षम नाम का ऑफशोर पेट्रोल वेसल भी लॉन्च किया गया है। टोटल भारत में ओपीवी प्रोजेक्ट के अंतर्गत पांच ऑफशोर पेट्रोल वेसल बनने थे, जिसमें से लास्ट जो है ये सक्षम है। इसको गोवा में हाल ही में लॉन्च किया गया है। सो ऑफशोर पेट्रोल वेसल ये बेसिकली लार्ज शिप्स होते हैं, सरफेस शिप्स होते हैं, जो ऑफशोर की पेट्रोलिंग करते हैं, मैरीटाइम सिक्योरिटी को इंश्योर करते हैं, कोई भी एंटी स्मगलिंग, एंटी स्मगलिंग ये कार्य करते हैं, और कोई भी अगर सिक्योरिटी को खतरा है किसी तरह का तो उसके लिए ये लोग एक्शन लेते हैं। तो बेसिकली पेट्रोलिंग का काम, सर्वेलांस और पेट्रोलिंग का काम रहता है इन ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स का। नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा। और ये इंडिजिनसली जो है भारत में डेवलप किए जा रहे हैं। Next is, in which of the following states PM Modi laid the foundation for world's largest hybrid renewable energy park? इनमें से किस राज्य में पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े संकर नवीनीकरणीय ऊर्जा पार्क की नींव रखी है? तो कहाँ पर फाउंडेशन स्टोन ले किया है? राजस्थान, केरला, महाराष्ट्र एंड गुजरात। सो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी यानी कि गुजरात। सो यहाँ पर क्या होगा, सोलर और विंड एनर्जी दोनों जनरेट की जाएंगी, इसलिए हाइब्रिड रिन्यूएबल एनर्जी पार्क है। इसमें जो अडानी ग्रुप है वो लार्जेस्ट रिन्यूएबल पावर जनरेटर है भारत का, ये पार्टिसिपेट कर रहा है। इसके अलावा इंडिया की जो वाइंड टर्बाइन मैन्युफैक्चरर है सुजलॉन, ये भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट में। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक डीसैलिनेशन प्लांट मांडवी में लॉन्च किया है। टोटल फाइव डीसैलिनेशन प्लांट जो है वो गुजरात में लॉन्च होने हैं, मांडवी उसमें से पहला है। इसके अलावा दहेज, द्वारका, घोघा, भावनगर और गिर सोमनाथ में भी ये डीसैलिनेशन प्लांट जो है वो बनाए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं। Next is, as per a study 43% of Indian droughts are influenced by atmospheric disturbance in dash. एक अध्ययन के अनुसार तिरालीस प्रतिशत भारतीय सूखा में वायुमंडलीय गड़बड़ से प्रभावित होता है। North Atlantic region, South Atlantic region, Eastern Europe region and none of the above. So इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। तो हाल ही में रिसर्चर्स ने ये देखा कि भारत में टोटल अगर हम पिछले कुछ डेकेड्स की बात करें तो टोटल तेईस ड्रॉट्स में से दस ड्रॉट जो है तब अकर हुए हैं जब एल नीनो नहीं हुआ है। नॉर्मली क्या कहा जाता है कि भारत में सूखे पड़ने का कारण एल नीनो है, लेकिन दस जो इवेंट्स थे ड्रॉट के वो ऐसे देखे गए जिसमें एल नीनो नहीं था। इसका मतलब किसी और कारण से ये ऐसा हुआ है। तो यहाँ पे बताया गया कि ये जो कारण है ये नॉर्थ अटलांटिक रीजन में जब एटमॉस्फेरिक डिस्टर्बेंस होता है उसके कारण होता है, और ये जो एटमॉस्फेरिक डिस्टर्बेंस है ये रॉस्बी वेव्स के कारण होता है। सो, ये जो रॉस्बी वेव्स हैं ये क्या करती हैं, जो ट्रॉपिकल एरिया होता है वहाँ से जो भी गर्मी होती है उसको पोल की तरफ ट्रांसफ़र करती हैं और पोल से जो ठंडी हवाएं हैं वो फिर ट्रॉपिक्स की तरफ चलती हैं। जब ट्रॉपिक्स की तरफ ठंडी हवाएं चलेंगी तो क्या होगा कि टेम्परेचर जो है वो थोड़ा डिक्रीज करेगा, जिसकी वजह से जो लो प्रेशर रीजन जो था, जहाँ जैसे भारत की अगर हम बात करें तो लो प्रेशर रीजन की वजह से साउथ वेस्ट जो मानसून है हमारा वो अट्रैक्ट होता है। लेकिन क्या होगा, रॉस्बी वेव्स की वजह से वहाँ पे टेम्परेचर थोड़ा डिक्रीज करेगा, लो प्रेशर एरिया जो है वो कम हो जाएगा, लो प्रेशर रीजन जो है मतलब लो प्रेशर जो है वो उतना लो नहीं रहेगा जो मानसून को अट्रैक्ट कर सके। सो मानसून वीक पड़ेगा और मानसून वीक पड़ेगा तो बारिश कम होगी और बारिश डिक्रीज होने की वजह से क्या होगा कि ड्रॉट्स के केसेस होंगे। सो, ये जो है पूरा स्टडी किया गया है about Indian monsoon, influence of uh, atmospheric disturbance in North Atlantic on Indian monsoon. Next is Ola will set up the world's largest scooter factory in dash. Ola dash में दुनिया की सबसे बड़ी स्कूटर फैक्ट्री स्थापित करेगी। केरला, उड़ीसा, तमिलनाडु, जम्मू एंड कश्मीर। सो, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, कहाँ पे जो है स्कूटर फैक्ट्री स्टैब्लिश की जाएगी? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि तमिलनाडु में ओला स्टैब्लिश करेगा। तो ये ना ही जो भारत की डिमांड है उसको फुलफिल करेगा, लेकिन ये जो अदर कंट्रीज में डिमांड होगी उसको भी फुलफिल करेगा। और ये ओला जो है प्लान कर रहा है कि अपना पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करेगा। Next is Uday Kotak will be appointed as MD and CEO of which of the following banks. Uday Kotak को निम्न में से किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया जाएगा? Yes Bank, Kotak Mahindra Bank, Syndicate Bank and Airtel Payment Bank. तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर है option B, Kotak Mahindra bank के as the MD and CEO इनको रीअपॉइंट कर दिया गया है और इसका अप्रूवल आरबीआई के द्वारा दिया गया है। इसके अलावा आरबीआई ने दो अप्रूवल और दिए हैं for the appointment of Prakash Apte, वो पार्ट टाइम चेयरमैन की तरह एक्ट करेंगे, एंड दीपक गुप्ता वो जॉइंट एमडी होंगे कोटक महिंद्रा बैंक के, और इनका जो टर्म ऑफ अपॉइंटमेंट है ये एक जनवरी 2021 से शुरू होगा। कोटक महिंद्रा बैंक एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है और ये 2003 में स्टैब्लिश हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, which among the following Indian tennis player has won the Al Habtoor challenge in 2020? निम्न में से किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने 2020 में अल हबतूर चुनौती जीती है? अंकिता रैना, कर्मा कौर ठंडी, निरुपमा संजीव एंड सानिया मिर्जा। सो इसका करेक्ट आंसर होगा option A, that is Ankita Raina. Next is Norwegian Institute of Bioeconomy Research और सी गंगा ने हाल ही में एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं, तो किसके विकास के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं? Renewable energy generation framework, sludge management framework, plastic pollution management framework and soil management framework. तो अक्षय ऊर्जा उत्पादन ढांचा, कीचड़ प्रबंधन ढांचा, प्लास्टिक प्रदूषण प्रबंधन ढांचा और मृदा प्रबंधन ढांचा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। तो स्लज मैनेजमेंट फ्रेमवर्क के लिए ये जो एमओयू है ये साइन हुआ है और इस एमओयू का announcement fifth India water impact summit के दौरान किया गया है। और जो fifth India water impact summit है ये एनएमसीजी यानी कि national mission for clean Ganga और सी गंगा के द्वारा जो है ऑर्गेनाइज किया गया। सी गंगा जो है ये एनएमसीजी का एक थिंक टैंक है। इसकी फुल फॉर्म है centre for Ganga river basin management and studies. Next is which of the following award was won by Indian aerospace scientist Professor Roddam Narasimha who recently passed away? निम्न में से कौन सा पुरस्कार भारतीय एरोस्पेस वैज्ञानिक प्रोफेसर रोदम नरसिम्हा जिनका हाल ही में निधन हो गया द्वारा जीता गया था? भारत रत्न, पद्म भूषण, पद्म विभूषण एंड पद्म श्री। सो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? जल्दी से बताइए कमेंट करके। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि पद्म विभूषण से इनको सम्मानित किया गया था। हाल ही में इनका निधन ब्रेन हेमरेज की वजह से हो गया है और ये भारत के एरोस्पेस साइंटिस्ट हैं और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट जैसे एरोस्पेस प्रोग्राम्स में उन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूट किया। डॉक्टर अब्दुल कलाम के साथ मिलकर उन्होंने एक बुक भी लिखी, developments in fluid mechanics and space technology. आगे बढ़ते हैं। Next is who is expected to visit India as a guest for Republic Day celebrations next month. तो 2021 के जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस होंगे इसमें कौन गेस्ट की तरह आएगा? Dominic Raab, Boris Johnson, John Major and Joe Biden. तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि यूके के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन ये विजिट करेंगे। डोमिनिक राब जो है यूके के फॉरेन सेक्रेटरी हैं और इन्होंने हाल ही में जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर उनके साथ मल्टीपल इश्यूज पे डिस्कशन किया है। और जॉन मेजर जो है ये पहले ब्रिटिश पीएम थे, जो मतलब इनके बाद कोई और ब्रिटिश पीएम ऐसा नहीं था जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस में आया है। तो 1993 में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, ये ब्रिटिश के पीएम रहे थे। जो बाइडेन जो है यूएस प्रेसिडेंट इलेक्ट हैं और ये फोर्टी सिक्स यूएस प्रेसिडेंट बनेंगे जब ये ओथ ले लेंगे जनवरी में, जनवरी 2021 में। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने प्रीवियस डे की न्यूज़ और क्वेश्चन रिवाइज कर लिए, हम आज के क्वेश्चन और न्यूज़ देख लेते हैं। फर्स्ट इज, ये इंपॉर्टेंट है, यूनेस्को ने 2020 state of the education report for India release की। यूनेस्को के द्वारा भारत के लिए 2020 शिक्षा की स्थिति रिपोर्ट जारी की गई है और इस संस्करण का मुख्य जो फोकस रहा है वो ध्यान इन्होंने केंद्रित किया है भारत की तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण पे, मतलब कि टेक्निकल और वोकेशनल एजुकेशन और ट्रेनिंग पर ध्यान केंद्रित किया गया है। इसमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कोर्सेज जो भारत में अवेलेबल हैं, चाहे वो स्टेट एक्टर्स के द्वारा हो, चाहे नॉन स्टेट एक्टर्स के द्वारा हो, चाहे वो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के द्वारा प्रदान किए गए हों, उसके बारे में पूरी डिटेल है इसमें। इसको Tata institute of social sciences के द्वारा बनाया गया है under the guidance of UNESCO. UNESCO के मार्गदर्शन में Tata institute of social sciences के द्वारा इसको विकसित किया गया है। और ये जो रिपोर्ट है ये डेवलप हुई है to strengthen TVET system of member states under the objective of sustainable development goal 4। तो ये जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट को सतत विकास लक्ष्य 4, जिसमें क्वालिटी एजुकेशन यानी कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना और शिक्षा 2030 फ्रेमवर्क फॉर एक्शन, इसके उद्देश्य के तहत सदस्य राज्यों की टीवीईटी प्रणालियों को मजबूत करने के लिए विकसित किया गया है। This report will help government agencies and private sector in developing programs and policies related to skill development in India. तो इसमें पता चलेगा, इसको अध्ययन करके जो भी गवर्नमेंट एजेंसीज हैं या प्राइवेट सेक्टर हैं वो अपनी प्रोग्राम और पॉलिसीज को डिज़ाइन कर सकते हैं स्किल डेवलपमेंट को बूस्ट करने के लिए। सो गवर्नमेंट का एम है, भारत की सरकार का ये एम है कि भाई 110 मिलियन स्किल्ड फोर्स को हमें तैयार करना है 2022 तक, और करंटली भारत में 10 मिलियन यूथ जो है वो हर साल ट्रेन हो रहे हैं, हर साल उनको प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है। इस रिपोर्ट में 10 प्रोविजन भी रिकमेंड किए गए हैं ताकि जो इनफॉर्मल सेक्टर है भारत में उसको स्किल्ड फोर्स के जो गोल हैं उसको अचीव करने में मदद हो सके। क्योंकि देखिए अभी भारत में क्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड शुरू हो चुका है और ये 37 वर्षों तक रहने वाला है। लेकिन ये जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है यानी कि जो हमारी जो वर्क फोर्स है, जो वर्क फोर्स है, जो मतलब मैक्सिमम पॉपुलेशन है वो इस वर्किंग एज पॉपुलेशन में रहेगी, वर्किंग एज पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा रहेगी, यूथ रहेंगे, लेकिन अगर उनको स्किल्स प्रोवाइड नहीं की गई, अगर उनको एजुकेशन या हेल्थ प्रोवाइड नहीं किया गया, तो उसको यूटिलाइज करना, उसको भारत की इकोनॉमी को बूस्ट करने में वहाँ पे कंट्रीब्यूशन नहीं हो पाएगा और वो डिपेंडेंट पॉपुलेशन में बदल सकता है। तो यहाँ पर वो चैलेंज है और इस रिपोर्ट में ऐसे कुछ दस प्रावधान दिए गए हैं, कुछ रिकमेंड किए गए हैं, जिससे भारत के इनफॉर्मल वर्कफोर्स को स्किल्ड फोर्सेस का जो गोल है उसको अचीव करने में मदद मिल सके। It has also recommended preserving the tangible and intangible cultural heritage of India as it provides livelihood to a large number of population. तो इसमें रिकमेंडेशन में एक ये भी था कि भारत की जो मूर्त और अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है, यानी कि जैसे कोई पर्टिकुलर डांस फॉर्म है या फिर कोई आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है, कोई जगह है, ठीक है, उसको प्रिजर्व करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं, कोई मूर्त या अमूर्त कल्चरल हेरिटेज जो होता है, इससे काफ़ी लोगों को जो है रोज़गार मिलता है और यहाँ से टूरिज़्म भी बूस्ट होता है, ठीक है, तो इसलिए ये जो है इम्पॉर्टेंट है इसको प्रिजर्व करना। यूनेस्को की हम बात करें तो ये 16 नवंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और ये यूएन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जिसके हेडक्वार्टर्स पेरिस फ्रांस में है। करंटली इसमें 193 मेंबर स्टेट्स हैं और इसकी जो डायरेक्टर जनरल हैं वो ऑड्रे अजोले हैं और इसका मेन पर्पज़ यही है कि पूरे विश्व में शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना, ताकि कैसे थ्रू इंटरनेशनल कॉपरेशन, यानी कि सबके जो भी मेंबर स्टेट्स हैं उनके बीच में सहयोग हो, एजुकेशन की फील्ड में, साइंस की फील्ड में और कल्चर की फील्ड में, तो इससे विश्व में शांति बनी रहेगी। सो क्वेश्चन है, which of the following statement is correct about the state of education report for India 2020। Bharat के लिए 2020 शिक्षा की स्थिति रिपोर्ट के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? It has been released by UNESCO, ये यूनेस्को द्वारा जारी किया गया है। The main focus of this report is on the technical and vocational education and training of India. Bharat की तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण पर इस रिपोर्ट का ध्यान केंद्रित है। सो, इसमें कौन सा स्टेटमेंट सही है, जल्दी से बताइए कमेंट करके। One only, two only, both one and two and none of the above. So इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, क्योंकि दोनों ही जो स्टेटमेंट है, दोनों कथन सही हैं। नेक्स्ट इज भुवनेश्वर और जो राउरकेला है ये 2023 का men hockey world cup host करेंगे फ्रॉम 13 टू 29 जनवरी 2023। और उड़ीसा जो है मेंस हॉकी वर्ल्ड कप दूसरी बार लगातार होस्ट करेगा। President of international hockey federation, इन्होंने जो भी तैयारी है इनकी समीक्षा की है इस इवेंट से related. Men FIH hockey world cup की हम बात करें तो 2023 का जो वर्ल्ड कप है ये men FIH hockey world cup का पंद्रहवां संस्करण होगा, फिफ्टींथ एडिशन होगा।
और ये जो वर्ल्ड कप टूर्नामेंट है हॉकी का, मेंस का, ये 1971 में स्टार्ट हुआ था और ये हर चार साल में होता है। भुवनेश्वर ने इस को होस्ट किया था 2018 में और 2018 का जो मेन हॉकी वर्ल्ड कप था ये बेल्जियम द्वारा जीता गया था। सो, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि लास्ट वाला जो मेन हॉकी वर्ल्ड कप था वो किसने जीता था, तो बेल्जियम ने जीता था। और कहाँ पर हुआ था? भुवनेश्वर में हुआ था। Which of the following cities of India will host the 2023 men's hockey world cup? Bharat के निम्न शहरों में से कौन 2023 पुरुष के हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा? Rourkela and Bhubaneswar, Hyderabad and Chennai, New Delhi and Gurugram, Chandigarh and Mohali. So कौन करेगा मेजबानी? सो, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि राउरकेला और Bhubaneswar. Next is a scheme for approval of hygiene rating audit agencies was launched by Quality Council of India. तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक स्कीम जो है वो लॉन्च की है और ये एफ एस एस ए आई के रिक्वेस्ट पे लॉन्च की गई है, जो कि हाइजीन रेटिंग ऑडिट एजेंसीज के लिए अप्रूवल के लिए होगी। इस योजना का उद्देश्य है कि भारत में मान्यता प्राप्त स्वच्छता रेटिंग ऑडिट एजेंसियां की जो संख्या है उसको बढ़ाया जाए, ताकि और भी स्वच्छता रेटिंग जो है उसका स्टैंडर्ड बढ़े, उसको नंबर बढ़े उसका। और जो recognised hygiene rating agency audit agencies हैं वो चेक करती हैं कि भाई जो भी फूड हाइजीन है वो मेंटेन किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, या फिर जो सेफ्टी प्रोसीजर्स हैं वो फॉलो किए जा रहे हैं या फिर नहीं किए जा रहे हैं, जो भी एफ एस एस ए आई द्वारा बनाए गए हैं। FSSAI Food Hygiene Rating is an online transparent scoring and rating process for food businesses supplying food directly to consumer. तो इसमें क्या है कि एफ एस एस ए आई की जो खाद्य स्वच्छता रेटिंग उपभोक्ताओं को सीधे खाद्य पूर्ति करने वाले खाद्य व्यवसायों के लिए एक ऑनलाइन पारदर्शी स्कोरिंग और रेटिंग प्रक्रिया है। Food establishments are rated in the form of smileys after the audit. तो इस ऑडिट के बाद जो है फूड की जो भी एस्टैब्लिशमेंट्स हैं उनको, प्रतिष्ठानों को स्माइलीज के रूप में रेटिंग दी जाती है। सो, आपने वैसे भी देखा होगा कि जो भी रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं उसमें भी आप नॉर्मली भी अगर आप कहीं जाते हैं तो आप रेटिंग्स देखते हैं, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ हाइजीन देखते हैं, इन टर्म्स ऑफ टेस्ट देखते हैं, और बाद में आपसे भी कई बार रिव्यू लिया जाता है। और इस तरह का ही उनको रेटिंग प्रोवाइड करने के लिए, ऑडिट करने के लिए ये जो एक स्कीम लॉन्च की गई है। क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ये 1997 में स्टैब्लिश किया गया था भारत सरकार और इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा, जिसको एसोचैम, सीआईआई और फिक्की के द्वारा रिप्रेजेंट किया गया था। क्यूसीआई के लिए नोडल मिनिस्ट्री है ministry of commerce and industry. इसमें करंटली 38 मेंबर्स हैं और ये एक जो है ऑटोनॉमस बॉडी है, एक स्वायत्त निकाय है डीपीआईआईटी के अंतर्गत, department of industrial policy and promotion के अंतर्गत। इसके हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके जो चेयरमैन हैं वो कौन है? आदिल जैनुलाब्दीन हैं। सो क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following has launched a scheme for approval of hygiene rating audit agencies at the request of FSSAI। इनमें से किसने एफएसएसएआई के अनुरोध पर स्वच्छता रेटिंग ऑडिट एजेंसीज के अनुमोदन के लिए एक योजना शुरू की है? National board for quality promotion, quality council of India, national accreditation board for certification bodies and national accreditation board for testing and calibration laboratories. So इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि quality council of India. Guys correct answer को कमेंट करते रहिए, कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट is विजय दिवस पूरे भारतवर्ष में 16 दिसंबर को मनाया गया और इस वर्ष भारत सरकार 50वीं एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रही है विजय दिवस की, क्योंकि इंडो पाक वॉर जो है 1971 का, उसमें भारत की जीत हुई थी और उसी जीत के खुशी में ये दिन मनाया जाता है विजय दिवस। और इस वर्ष उसके 50वीं जो सालगिरह है वो मनाई गई है और प्राइम मिनिस्टर ने इस ओकेजन पे स्वर्णिम विजय मशाल जो है वो जलाई थी और इसमें 4 विक्ट्री मशाल्स जलाई गई, जिनको जो परमवीर चक्र हैं पाने वाले लोग हैं या फिर महावीर चक्र पाने वाले जो लोग हैं जिन्होंने 1971 में जिनको प्रदान किया गया था परमवीर चक्र या महावीर चक्र, उनके विलेजेस तक इसको लेकर गए जाया गया। और गवर्नमेंट ने अनाउंस भी किया है कि इस साल जो है स्वर्णिम विजय वर्ष मनाया जाएगा भारत की जीत के लिए, जो 1971 में जब बांग्लादेश को आज़ाद कराने के लिए जो वॉर हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में, उसकी जीत की खुशी में मनाया जाता है। विजय दिवस की हम बात करें तो ये 16 दिसंबर को मनाया जाता है क्योंकि उस दिन भारत की जीत हुई थी in the Bangladesh liberation war of 1971। Bangladesh इस दिन को अपने स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाता है और इस दिन जनरल नियाजी ने सरेंडर किया था अपने पाकिस्तानी ट्रूप्स के साथ before the Indian army in Dhaka in 1971। So question है, Vijay Diwas is celebrated across the country on dash. Vijay Diwas देश भर में डैश को मनाया जाता है 17 December, 18 November, 14 September and 16 December. So इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि 16 December. Next is department of post and India post payments bank launch Dak pay app. तो हाल ही में एक नया पेमेंट ऐप जिसका नाम डाक पे है, इसको डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है और ये पूरे देश में डिजिटल वित्तीय समावेशन को प्रदान करने के लिए किए गए प्रयासों में से एक है।
ये खाली एक डिजिटल पेमेंट ऐप नहीं है। इस ऐप के जरिए जो भी डिजिटल और फाइनेंश डिजिटल फाइनेंशियल और बैंकिंग सर्विसेज हैं, चाहे वो इंडिया पोस्ट डिपार्टमेंट की हो या पोस्ट पेमेंट बैंक की हो, इन सभी की सेवाएं भी यहाँ पर प्रदान की जाएंगी। ये पैसों को ट्रांसफ़र करने में मदद करेगा और इसके साथ साथ ये बैंकिंग और पोस्टल प्रोडक्ट्स पे भी एक्सेस प्रोवाइड करेगा। ऑनलाइन आप कोई भी जो उत्पाद है, जो भी इंडिया पोस्ट या पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा दिया गया, उसको आप जो है ले सकते हैं। It has been launched by communication and IT minister Ravishankar Prasad. तो इसको संचार और आईटी मंत्री रविशंकर प्रसाद के द्वारा लॉन्च किया गया है। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की हम बात करें तो ये अक्टूबर 1854 में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा बनाया गया था। इसके हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशंस के अंतर्गत कार्य करता है। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की बात करें तो ये एक पेमेंट बैंक है पब्लिक सेक्टर का, जिसको डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट द्वारा चलाया जाता है और ये 2018 में स्थापित किया गया था। ये बैंकिंग सर्विसेज प्रोवाइड करता है through postman and post offices. अच्छा, जो पेमेंट बैंक्स होते हैं इसके बारे में हमने कई बार ही पढ़ा है, तो ये अपने कस्टमर से पर कस्टमर जो है वो एक लाख से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं ले सकते हैं। इसके अलावा ये डेबिट कार्ड इशू कर सकते हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड या लोन प्रदान नहीं कर सकते हैं। सो क्वेश्चन आपके लिए, Dak Pay app has been launched by the department of post and dash. डाक विभाग और डैश द्वारा डाक पे ऐप जो है ये लॉन्च किया गया है। Airtel payments bank, India post payments bank, Jio payments bank and NSDL payments bank. तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि India post payments bank. Next is Kazakhstan अपना उनतीसवें जो स्वतंत्रता दिवस है वो मना रहा है। सो उन्नीस सौ इक्यानवे, सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में कजाकिस्तान को सोवियत यूनियन से, सोवियत संघ से इनको छुटकारा मिला था, इंडिपेंडेंस मिली थी और सोवियत रिपब्लिक से अलग होने वाला, स्वतंत्रता पाने वाला ये आखिरी कंट्री थी कजाकिस्तान। नूर सुल्तान नजरबायेव जो थे इसके पहले प्रेसिडेंट थे और अब कजाकिस्तान जो है एक इम्पॉर्टेंट इकोनॉमिक सेंटर जो है बन के उभरा है। It will hold its first legislative election in 2021। Kazakhstan 2021 में अपना पहला वैधानिक विधायी जो चुनाव है इसको आयोजित करेगा। कजाकिस्तान और भारत के मध्य भी काफ़ी कॉपरेशन है in the field of trade, economy, investment and defence. इसके अलावा जो कजाकिस्तान है इसके पास यूरेनियम रिजर्व्स भी हैं जो भारत के एटॉमिक एनर्जी से रिलेटेड जो भी मिशन है उसको कंप्लीट करने में मदद करेगा। तो कजाकिस्तान की हम बात करें तो ये देखिए लोकेशन आप सेंट्रल एशिया में लोकेटेड ये कंट्री है। ये अपना बॉर्डर इधर रशिया के साथ शेयर करता है, चाइना के साथ शेयर करता है, किर्गिस्तान के साथ शेयर करता है, उज्बेकिस्तान, फिर इधर अराल सी के साथ शेयर करता है और तुर्कमेनिस्तान के साथ भी अपना बॉर्डर शेयर करता है और कैस्पियन सी के साथ भी अपना बॉर्डर शेयर करता है। नूर सुल्तान इसकी कैपिटल है और जो तेंगे है ये इसकी करेंसी है। नूर सुल्तान, अस्ताना जो है इसको नूर सुल्तान के नाम से जाना जाता है। कासिम जुमार्त तोक्योवेव जो है इसके करंटली प्रेसिडेंट हैं और ये जो है सेंट्रल एशिया की सबसे बड़ी कंट्री है। It is the largest country in Central Asia. So question है Kazakhstan got independence from Soviet Union in the year dash. Kazakhstan को डैश में सोवियत संघ से स्वतंत्रता मिली उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ चौरानवे। सो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, जल्दी से कमेंट करके बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी यानी कि उन्नीस सौ इक्यानवे। आगे बढ़ते हैं। Next is Ladakh Losar festival मना रहा है जो लद्दाखी न्यू ईयर के फॉर्म में सेलिब्रेट होता है। ये 15 दिसंबर से शुरू हो गया है और आने वाले 15 दिनों तक ये चलेगा। इस ओकेजन पे कुछ इस विशेष जो है प्रार्थना की जाती है एट चोकांग विहारा इन ले। और जो सेलिब्रेशन इवेंट्स हैं इनको Ladakh Buddhist association youth wing और Ladakh autonomous hill development council द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। लोसार फेस्टिवल की हम बात करें तो ये लद्दाखी और तिब्बतियन न्यू ईयर के फॉर्म में सेलिब्रेट किया जाता है। लोसार फेस्टिवल को नेपाल में भी मनाया जाता है और नए साल की शुरुआत के लिए इसको मनाया जाता है अकॉर्डिंग टू तिब्बतन बुद्धिज्म। तिब्बती बौद्ध धर्म के अनुसार नए साल की शुरुआत के रूप में ये मनाया जाता है और सबसे एक प्रमुख त्यौहार है लद्दाख का। सो आर्ट एंड कल्चर में कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं इस टाइप के फेस्टिवल से। It is celebrated to depict the struggle between good and evil. तो ये अच्छा और बुरा के बीच में संघर्ष को चिन्हित करता है, उसको चित्रित करता है और इसमें एक मेथो सेरेमनी जो मनाई जाती है सबसे महत्वपूर्ण होती है। सो क्वेश्चन है Losar festival is celebrated in which of the following states और यूनियन टेरिटरी। लोसार त्योहार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? Uttarakhand, Nagaland, Ladakh and Arunachal Pradesh. Very easy question. इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी कि लद्दाख। और लद्दाख जो है यूनियन टेरिटरी बन गया है जब से जम्मू एंड कश्मीर को विभाजित करके दो यूनियन टेरिटरी बनाया गया, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख। और लद्दाख के जो करंट वो हैं, करंट लेफ्टिनेंट गवर्नर है या पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो राधा कृष्ण माथुर हैं यानी कि आर के माथुर हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Next is Trumpet 2020 symposium, इसको ऑर्गेनाइज किया गया है इंडियन मेट्रोलॉजिकल सोसाइटी और North Eastern Space Application Centre के द्वारा। और ये जो सिंपोजियम है ये ट्रॉपिकल मेट्रोलॉजी पर, अ, जो है आयोजित किया गया है, उष्णकटिबंधीय मौसम के ऊपर शिलोंग में आयोजित किया गया। इसका थीम है weather and climate services over mountainous region, पर्वतीय क्षेत्रों पर मौसम और जलवायु सेवाएँ। सो, यहाँ पे डिस्कशन हुआ कि वेदर और क्लाइमेट सर्विसेज कितनी महत्वपूर्ण है माउंटेनियस रीजन में, क्योंकि जैसे कभी अर्थक्वेक आता है, ठीक है, या फिर कभी बर्फबारी होती है, कहीं पर अवलांच आता है या फिर लैंडस्लाइड्स हो जाते हैं, तो माउंटेनियस रीजन में रहना अपने आप में बहुत चैलेंजिंग होता है और वेदर और क्लाइमेट का इम्पैक्ट वहाँ पर देखा जाता है। कुछ भी कभी, अ, सडनली क्लाउड बस्ट भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा बारिश हो सकती है, फ्लड हो सकता है। तो इन स-, अ, अ, जो है कंडीशन के लिए यहाँ पर ऐसी सर्विसेज प्रदान करने की ज़रूरत है जो लोगों को आगाह कर सके, ठीक है, और मतलब डिज़ास्टर वहाँ पर मैनेज हो सके। तो जैसे गवर्नमेंट ने डॉपलर वेदर रडार और ऑटोमेटिक वेदर स्टेशन वहाँ पर डिप्लॉय किया है, वहाँ पर लगाया है, ताकि कुछ भी अगर, अ, सीवियर वेदर होता है, एक्सट्रीम वेदर होता है या क्लाइमेट चेंज होता है पर्वतीय क्षेत्रों में, तो लोगों को वहाँ पे पता चल सके और उन तक जो भी ज़रूरत की जो चीज़ें हैं वो पहुँच सके, ठीक है, उनका वहाँ से रेस्क्यू किया जा सके, ठीक है। The government has also set up a Himansh Observatory in Western Himalayas to solve the problems of people of mountainous region. तो सरकार ने पर्वतीय क्षेत्र के लोगों की समस्याओं को निपटने के लिए, उनको हल करने के लिए पश्चिम हिमालय में एक हिमांश वेधशाला भी स्थापित की है। इंडियन मेट्रोलॉजिकल सोसाइटी ने इन्फॉर्म किया है कि उन्होंने काफ़ी स्टेप्स लिए हैं, अ, वेदर और क्लाइमेट सर्विसेज को अपग्रेड करने के लिए। इसके साथ साथ उन्होंने regional climate centre for R and D भी इस्टेब्लिश किया है पर्वतीय क्षेत्रों में। The need for impact based weather forecasting was also discussed during the conference. तो इस, अ, कॉन्फ्रेंस में सम्मेलन के दौरान प्रभाव आधारित मौसम पूर्वानुमान की आवश्यकता पर भी चर्चा की गई है। डॉक्टर बी रोहित, इनको W M O young scientist award 2019 के लिए भी दिया गया, ठीक है। तो this is also important fact. आपसे अगर पूछा जाए कि W M O young scientist award 2019 किसको दिया गया है, तो डॉक्टर बी रोहित को दिया गया है। सो क्वेश्चन है, recently Indian Meteorological Society and North Eastern Space Application Centre have organised a symposium on dash. हाल ही में भारतीय मौसम विज्ञान सोसाइटी और उत्तर पूर्वी अंतरिक्ष उपयोग केंद्र ने डैश पर एक संगोष्ठी का आयोजन किया है। Tropical meteorology, green house gases, clean energy and biofuels. तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि ट्रॉपिकल मेट्रोलॉजी, उष्णकटिबंधीय मौसम पर संगोष्ठी का आयोजन किया गया है।
Next is also important, Himalayan serow को पहली बार ह्यूमंस के द्वारा देखा गया है हिमालयन कोल्ड डेजर्ट में। सो वेस्टर्न हिमालयाज में इसको देखा गया है हिमालयन सीरो को। हाल ही मतलब, अ, होता क्या है कि ये जो हिमालयन सीरो है ये 2000 मीटर के अल्टीट्यूड से लेकर 4000 मीटर के बीच में पाया जाता है। इसीलिए ये एक चर्चा का विषय है कि, अ, ये इतनी हाइट पर पाया गया, क्योंकि जो लाहौल स्पीति वैली है उसका जो वैली फ्लोर है उसकी हाइट भी 4270 मीटर है, ठीक है, अबव द सी लेवल, और यहाँ पर इसको यूजुअली नहीं देखा जाता है, लेकिन अब की बार इसको देखा गया है तो ये एक जो है आश्चर्यजनक बात है। As per the wildlife officials, it has reached Spiti Valley from Rupi Bhabha Wildlife Sanctuary in nearby Kinnaur. तो यहाँ से देखिए एक और फैक्ट निकल के आता है कि रूपी भाभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है, ये हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है। और इनका कहना है कि ये इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से, अ, जो है स्पीति वैली में पहुंच गया था। ये जो हिमालयन सीरो है ये थोड़ा, अ, अजीब और गरीब किस्म का एक जानवर है, क्योंकि इसकी रिजेम्बलेंस एक गाय से भी मिलती है, एक बकरी से भी मिलती है, एक डोंकी से और एक पिग से जो है कुछ-कुछ फीचर्स इसके मैच करते हैं। हिमालयन सीरो जो है ये मेनलैंड सीरो का सब स्पीशीज है। इसका साइंटिफिक नेम, अ, कैप्रिकॉर्निस सुमात्रेनेसिस है और ये एक हर्बीवोर है, ये शाकाहारी है। इसका आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है, ये संकटग्रस्त प्रजातियों की लिस्ट में इसको वल्नरेबल श्रेणी में रखा गया है। और जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है इसमें शेड्यूल 1 की श्रेणी में इसको रखा गया है, यानी कि ये प्रोटेक्टेड है इस एक्ट के अंतर्गत। सीरो के जितने भी स्पीशीज हैं वो एशिया में पाए जाते हैं, लेकिन जो हिमालयन सीरो है ये केवल हिमालय के क्षेत्रों में पाया जाता है, स्पेसिफिकली ईस्टर्न, सेंट्रल और वेस्टर्न हिमालयाज में। हिमालयन सीरो जो है ये ट्रांस हिमालयन रीजन में नहीं पाया जाता है। इसके कुछ अहम फीचर्स देख लेते हैं। पहले तो आप ये फोटो देख लीजिए, हिमालयन सीरो है ये। ये एक मीडियम साइज्ड मैमल है, इसका बड़ा सर होता है, पतली गर्दन होती है, छोटे पैर होते हैं जैसे कि बकरी के, और बड़े-बड़े इसके कान होते हैं जैसे, अ, डोंकी के होते हैं, म्यूल के होते हैं, और इसके जो, अ, हेयर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा डार्क होते हैं जैसे गाय के। तो इसके बहुत सारे फीचर्स जो हैं वो विभिन्न जानवरों से मिलते हैं। सो क्वेश्चन आपके लिए, recently in which of the following regions was Himalayan serow sighted for the first time by humans? Himalayan serow को हाल ही में मनुष्य द्वारा पहली बार किस क्षेत्र में देखा गया था? Trans Himalayan region, western Himalayan region, eastern Himalayan region and central Himalayan region.
सो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी होगा, वेस्टर्न हिमालय रीजन जो स्पीति है वहां पर इसको स्पॉट किया गया। इससे जुड़ा एक और प्रश्न है, what is the IUCN status of Himalayan serow? Himalayan serow का आईयूसीएन स्थिति क्या है? Critically endangered, endangered, vulnerable and least concern. तो घोर संकटग्रस्त, संकटग्रस्त, असुरक्षित और कम चिंताजनक। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा, इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंट current affairs एंड उससे रिलेटेड क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। इसी तरह current affairs रोजाना फॉलो करते रहिए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। कोई भी सजेशन है you can mention that in comment box. All the best, thank you so much.